ओके, हम पढ़ रहे थे sound waves. Sound waves are longitudinal in nature. The oscillations are parallel to the wave direction. Oscillations are parallel to the wave direction. It consists of compressions and rarefaction. जब कोई चीज वाइब्रेट करती है, it produces variations in pressure. Compression rarefaction बनाती है। ये ट्यूनिंग फॉर्क है, ऑसिलेट कर रहा है, कंप्रेशन रेयरफैक्शन बना रहा है। ये compression high pressure region, rarefaction low pressure region. दो कंप्रेशंस के दरमियान गैप इज वेवलेंथ, दो रेयरफैक्शंस के दरमियान गैप इज वेवलेंथ। पढ़ा आप लोगों ने। फिर sound waves are mechanical in nature, उसको मीडियम चाहिए। वो बेल जार वाले एक्सपेरिमेंट में से जब एयर निकालते गए थे तो क्या हो गया था? बेल जार वाले एक्सपेरिमेंट में से जब आपने एयर को रिमूव कर दिया था तो साउंड की इंटेंसिटी आना खत्म हो गई थी। और जब बिल्कुल बिल्कुल वैक्यूम तो कर नहीं सकते, चले नियरली वैक्यूम हो गया था तो आवाज़ बिल्कुल ना होने के बराबर आ रही थी। और अगर परफेक्ट वैक्यूम हो जाएगा तो आवाज़ नहीं आएगी। फिर साउंड वेव रिफ्लेक्ट करती है, bounce back, angle I is equal to angle R. इसकी एग्जाम्पल क्या है? एकोज। एकोज क्या होती है? Reflected sound. साउंड वेव कहां से रिफ्लेक्ट होती है? हार्ड सरफेसेस से। और जो रिफ्लेक्टेड साउंड होती है उसको बोलते हैं एको। कभी हमें एको ऑब्जर्व होती है, कभी ऑब्जर्व नहीं होती। एकोज होती हैं, ऑब्जर्व क्यों नहीं होती? वो इतनी जल्दी आ रही हैं कि ओरिजिनल साउंड में मिक्सअप हो गई है। रिफ्लेक्टर बहुत करीब है, साउंड जाने और आने में, डी जाने में डी आने में टू डी डिस्टेंस जो कवर कर रहा है वो बहुत कम टाइम में कवर कर रहा है, हमारे रिएक्शन टाइम में से भी कम टाइम में कवर कर रहा है और हमें एको अलग से नहीं आ रही। लेकिन अगर साउंड जाने आने में ज्यादा टाइम लेगी, हमारे रिएक्शन टाइम से भी ज्यादा लेगी, तो हमें अलग से एको आएगी। और जब भी रिफ्लेक्टेड साउंड इन्वॉल्व होगी, जाना आना दोनों डिस्टेंसेस इन्वॉल्व होंगे, two D is equal to V T लगेगा। Two D distance is equal to velocity into time, तो टू डी डिस्टेंस कवर होगा ना, जाने में भी आने में भी। फिर हमने क्या पढ़ा? फिर हमने पढ़ा कि साउंड वेव रिफ्रैक्ट भी करती है, refraction of sound, bending of sound due to change in speed. तो साउंड की स्पीड चेंज करने के लिए हमने कार्बन डाइऑक्साइड गैस का बैलून रख दिया, माइक रखा, स्पीकर रखा, माइक रखा। जब कार्बन डाइऑक्साइड का बैलून नहीं था तो माइक तक साउंड कम जा रही थी, क्योंकि साउंड वेव स्प्रेड हो रही थी, माइक तक कम साउंड पहुंच रही थी। और जब बैलून रखा तो बैलून ने साउंड को मोड़ के माइक की तरफ कन्वर्ज कर दिया, तो साउंड की इंटेंसिटी ज्यादा हो गई। तो प्रूव हो गया कि साउंड वेव रिफ्रैक्ट करती है। Diffraction of sound, sound diffract भी करती है, स्प्रेड भी होती है। जब दरवाजे से गुजरती है, किसी गैप से गुजरती है तो फैल जाती है, इसको बोलते हैं डिफ्रैक्शन ऑफ साउंड। क्लियर? हमने यहां तक पढ़ा। अच्छा, फिर हमने क्या पढ़ा इसके बाद? देन वी डिस्कस्ड, uh, हमने क्वेश्चंस किए थे इससे रिलेटेड बहुत सारे। आज का काम क्या है बेटा? आज का काम है ऑब्जर्विंग साउंड वेव्स। मैं साउंड वेव को देखना चाहता हूं, साउंड वेव को तो नहीं देख सकता, मैं साउंड वेव को फॉर्म को देखूंगा। तो कैसे देखूंगा? मैंने थोड़ा सा बताया हुआ है आपको, माइक एंड सीआरओ। तो हेडिंग लिखिए ऑब्जर्विंग साउंड वेव्स।
Question why does sound have a specific
जी बेटा हर वेव की एक स्पेसिफिक स्पीड होती है एक स्पेसिफिक मीडियम में, जो बहुत सारी चीज़ों पे डिपेंड करती है। अब ये नहीं पता कि इसकी स्पेसिफिक वो इलास्टिक मॉडुलस पे डिपेंड करती है, इंटरमोलिकुलर फोर्सेस पे डिपेंड करती है, डेंसिटी पे डिपेंड करती है, टेम्परेचर पे डिपेंड करती है, और एक होती है स्पीड। अब क्यों होती है, बस इन फैक्टर्स पे डिपेंड करती है, इसलिए होती होगी, इसका मुझे नहीं पता बेटा। अच्छा बेटा, ऑब्जर्विंग Sound Waves और ऑब्जर्विंग Sound Waves form, heading लिखिए। तो कैसे देख सकते हैं हम Sound Waves को? माइक लगा लें, सीआरओ ले लें। सीआरओ एक डब्बा होता है जिसपे, जिसपे एक डिस्प्ले होता है, जिसपे वेव आ रही होती है। आपने देखा हुआ है ये, वो पेशेंट्स के साथ नहीं लगा होता, जो ज़्यादा पेशेंट बीमार होते हैं उनकी हार्ट बीट को चेक कर रहा होता है, वो जब बंदा मर जाता है तो स्ट्रेट लाइन आ जाती है, वो जो, अ, हार्ट बीट खत्म हो जाएगी, उसकी साउंड खत्म हो जाएगी तो स्ट्रेट लाइन आ जाएगी ना, आवाज़ ही नहीं आ रही होगी। ये उसी तरह की चीज़ होती है, वो भी एक किस्म का सीआरओ होता है। अच्छा बेटा, सीआरओ क्या है? सीआरओ इस कैथोड रे ऑसिलोस्कोप, इसका पूरा नाम क्या है? सीआरओ, कैथोड रे ऑसिलोस्कोप। ये एक डब्बा होता है जिसपे यहाँ पे डिस्प्ले होता है, बहुत सारे बटन्स होते हैं, हम इससे कनेक्ट कर देते हैं माइक्रोफोन, ये माइक अटैच कर दिया। पहले लिख लें, we can observe sound wave form by using microphone connected with CRO. When sound is incident on the microphone, a waveform appears on the display. Please copy करें, ये डायग्राम बना लें जल्दी से रफ सी। We can use the display to compare the different sounds to find the time period and frequency of sounds. जल्दी से कॉपी करें। हाँ जी बेटा, लिख लिया। ऑब्जर्विंग Sound Waves, हम साउंड वेव को कैसे ऑब्जर्व कर सकते हैं? माइक एंड सीआरओ, ये क्या करते हैं अभी बताता हूं, पहले लिख लें आप ये जल्दी से मेरा बेटा लिख लें। We can observe sound waveform by using microphone connected with CRO. When sound is incident on the microphone, a waveform appears on the display. ठीक, कितने कम है यार। हाँ जी बेटा, असल में, आ, इस डिस्प्ले को यूज करते हुए हम क्या कर सकते हैं? To compare the different sounds.
हाँ जी बेटा, to compare the different sounds to find the time period and frequency of sound. You can see mic and CRO. अब जरा सुन लें थोड़ा सा, आपको क्यूरियोसिटी होगी क्या हो रहा है। माइक क्या करता है? माइक जिसमें बोलते हैं ना, ये माइक है, मैं बोल रहा हूँ माइक। माइक क्या करता है? ये साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। Mic convert sound energy into electrical energy. Electricity में वोल्टेज का नाम सुना होगा, करंट का नाम सुना होगा ना आपने इलेक्ट्रिसिटी में। हम पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर, अ, लाइट के बाद हमने इलेक्ट्रिसिटी पढ़ना है। बेटा माइक साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। ये जो चीज होती है ना सीआरओ, ये बेसिकली ग्राफ होता है। यहां पे होती है वोल्टेज, यहां पे होता है टाइम। आप कहेंगे साउंड वेव में वोल्टेज कहां से आ गई सर? साउंड वेव में वोल्टेज नहीं है, you are right. Mic ने क्या किया है, साउंड वेव को, ये आपने लिखना नहीं है, not, not required, sound energy को कन्वर्ट कर दिया है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। आप कहते हैं ना energy can not be created, not be destroyed, it changes form. Mic क्या करता है? माइक एक ट्रांसड्यूसर है जो एक एनर्जी को दूसरी एनर्जी में कन्वर्ट करता है। ये साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। इलेक्ट्रिसिटी में तो होती है ना वोल्टेज, सुना होगा नाम आपने, इलेक्ट्रिसिटी में वोल्टेज होती है बेटा। तो माइक क्या करता है, वोल्टेज में कन्वर्ट कर देता है, साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है और आपकी वोल्टेज टाइम पल्स बन जाती है। हमारे बोलने से जरूरी नहीं ये शेप बनेगी, ये तो बहुत जबरदस्त शेप है ना, हमारे बोलने से तो बड़ी रफ सी गंदी सी शेप बनेगी, हैपहैजर्ड सी शेप बनेगी। ये किसी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट की ऐसी शेप हो सकती है, ऐसी हो सकती है स्मूथ शेप, एक प्रॉपर शेप, पीरियोडिक शेप ऐसी हो सकती है। हमारे बोलने से ऐसा नहीं, आप कभी अपनी आवाज़ रिकॉर्ड करें तो यूं यूं करके, यूं यूं करके, यूं यूं करके इस तरह की चीज़ आ रही होती है, यूं यूं करके। हार्ट बीट नहीं देखा, वो जो पेशेंट की हार्ट बीट होती है यूं यूं करके चल रही होती है, कोई स्मूथ ट्रेस नहीं होता। तो माइक साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है और माइक किससे कनेक्टेड है? सीआरओ पे। सीआरओ क्या करता है? वोल्टेज टाइम ग्राफ दे देता है। तो बेसिकली आप ऐसे सोच सकते हैं कि ये जो इंस्ट्रूमेंट है ना, ये किसी भी वाइब्रेशंस को वेव फॉर्म में कन्वर्ट करता है। तो साउंड वेव में कौन सी वाइब्रेशन है? एयर मॉलिक्यूल्स वाइब्रेट कर रहे हैं, एयर मॉलिक्यूल्स वाइब्रेट करेंगे तो उससे क्या होगा, अ, वाइब्रेट करने से माइक के अंदर एक वोल्टेज पैदा होगी और वो वोल्टेज टाइम ग्राफ बन जाएगा। ये वोल्टेज साउंड की इंटेंसिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी। मतलब अगर ऊंचा ग्राफ बना हुआ है ना तो लाउडर साउंड है, लाउडर साउंड होगी तो एम्पलीट्यूड ज्यादा होगा, ला-, इंटेंसिटी कम होगी साउंड की। आप आहिस्ता बोलेंगे तो यूं बनेगी वेव, यूं बनेगी वेव, उसका एम्पलीट्यूड कम होगा। जोर से बोलेंगे तो एम्पलीट्यूड ज्यादा होगा, आहिस्ता बोलेंगे तो एम्पलीट्यूड कम होगा। पेशेंट का हार्ट जोर जोर से बीट करेगा तो ऊंचा ट्रेस बनेगा, आहिस्ता करेगा तो यूं करेगा, नहीं करेगा तो स्ट्रेट लाइन बनेगी। नहीं कर रहा, हार्ट खत्म हो गया तो स्ट्रेट लाइन, सुन देखा होगा आपने।
टीवी में देखा होगा। हाँ जी, ऑब्जर्विंग Sound Waves। तो we can observe sound wave by using what? Microphone and CRO। CRO की बात करनी है अब थोड़ी सी डिटेल में। फिर मैंने रट्टा लगवाया, we can use this display to compare the different sounds. देखो बेटा, अब आप साउंड वन, ये व्हाइट वाली वेव और ये रेड वाली को कंपेयर कर सकते हैं ना, कर सकते हैं ना कंपेयर। कैसे? वन का एम्पलीट्यूड ज्यादा है, लाउडर साउंड है, टू का एम्पलीट्यूड कम है, लेस लाउडर साउंड है, ये, ये क्वाइटर साउंड है, इसकी इंटेंसिटी कम है। जिसका एम्पलीट्यूड ज्यादा होगा वो लाउडर होगी, जिसका एम्पलीट्यूड कम होगा वो लेस लाउडर होगी। और हम फ्रीक्वेंसी टाइम पीरियड कैसे चेक करते हैं अभी बताता हूं। अभी हमने क्या पढ़ा है, आज हमने क्या शुरू किया है, how can we observe the sound waves, how can we observe the sound wave forms. We can observe sound wave form by using microphone and CRO, by using microphone and CRO. CRO क्या होता है? एक डब्बा होता है, एक मशीन होती है जिसपे डिस्प्ले होता है। कैसा होता है? ऐसा होता है। सीआरओ ऐसा होता है। तो इसकी ओरिजिनल पिक्चर है। बहुत सारी नॉब्स होती हैं, हमें रिक्वायर्ड नहीं है, हमें ये डिस्प्ले रिक्वायर्ड है, डिस्प्ले स्क्रीन रिक्वायर्ड है। इस पर स्क्रीन होती है, ब्राइटनेस होती है, स्क्रीन पे इसको ऊपर नीचे कर सकते हैं, हम इस पर वेव देख सकते हैं, इसके बहुत सारे बटन होते हैं। सीआरओ, कैथोड रे ऑसिलोस्कोप, मेरा बेटा ऐसा होता है, ठीक है। वैसे ही बताया, जानना जरूरी नहीं है। उसके बाद, उसके बाद देखिए, ये सीआरओ की रियल पिक्चर है, सिमुलेटेड पिक्चर ऐसी है, सिमुलेटेड पिक्चर, ये सिमुलेटेड है, ए, ये एक्चुअल पिक्चर नहीं है, उसकी बनाई हुई है हाथ से। बेसिकली हमें इसमें इंटरेस्ट है, डिस्प्ले में इंटरेस्ट है। आपकी साउंड वेव यहाँ पे बनेगी ना, हमें इस डिस्प्ले में इंटरेस्ट है, डिस्प्ले में इंटरेस्ट है। दिस इज डिस्प्ले, ठीक है। इसके डिस्प्ले पे डब्बे बने होते हैं, बॉक्सेस बने होते हैं। ये एक सेंटीमीटर का होता है, एक सेंटीमीटर भी बोलते हैं इसको, एक डिवीजन भी बोलते हैं। और इस तरह भी ये एक, एक सेंटीमीटर है या एक डिवीजन है। स्क्रीन पे टेन बॉक्सेस होती हैं यूं, टेन बॉक्सेस होते हैं यूं, एक दो तीन चार, नहीं यहाँ कम होते हैं, यहाँ टेन होते हैं यूं, यूं टेन होते हैं, यहाँ पे कम होते होंगे। तो यहाँ पे टेन बॉक्सेस होते हैं एक्स एक्सिस के अलोंग। ये सी आर ओ है बेटा, कैथोड रे ऑसिलोस्कोप। अब क्या करते हैं, अब सुनिए जरा। नौ, अब मुश्किल चीज आ गई बेटा, मुझे आपकी अटेंशन चाहिए, हाँ गौर से। सीआरओ की स्क्रीन में इंटरेस्ट है और नॉब्स में इंटरेस्ट नहीं है। मैंने खाली स्क्रीन बना ली। ये जो स्क्रीन होती है ये बेसिकली ग्राफ होता है। वोल्टेज नहीं चाहिए हमें, अगेंस्ट टाइम, टाइम एक्सिस ये है, चलिए ये यूं, यूं, ये टाइम एक्सिस, सॉरी ये टाइम एक्सिस है, हाँ जी बेटा, सीआरओ की screen is basically graph of V नजर आ रहा है, पूरा लिख देता हूं, वोल्टेज अगेंस्ट टाइम ग्राफ होता है। आपके पहले सिलेबस में ना सीआरओ की कंस्ट्रक्शन भी थी और ये इलेक्ट्रिसिटी वाले चैप्टर में पढ़ते थे हम ऑल्टरनेटिंग करंट, एक और एक डायरेक्ट करंट होता है जो एक ही डायरेक्शन में जाता है, एक ऑल्टरनेटिंग करंट होता है जो अपनी डायरेक्शन चेंज करता है, जिसकी वेव यूं बनती है। हम ऑल्टरनेटिंग करंट की फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट करने के लिए, उसको ऑब्जर्व करने के लिए सीआरओ यूज करते थे। सीआरओ इलेक्ट्रॉनिक्स का टॉपिक था। पहले इसकी कंस्ट्रक्शन भी आती थी कि इसके अंदर कैसा हो रहा है, ये ट्रेस क्यों बन रहा है। अब ये खत्म हो गया, अब सिलेबस में नहीं है। अब आपको सिर्फ पता होना चाहिए इस पर रीडिंग कैसे ले सकते हैं। तो हम इस पर रीडिंग लेना सीख रहे हैं। अभी वाई एक्सिस का कोई काम नहीं है, सिर्फ एक्स एक्सिस का काम है आपके सिलेबस में। कोई क्वेश्चन है? आपस में बेटा प्लीज बातें नहीं करेंगे, हाँ आप नाम देखते रहो कौन फजूल कमेंट्स कर रहा होता है, और ठीक है नोट करते रहो करो। अच्छा मेरा बेटा प्लीज पे अटेंशन। तो ये वोल्टेज टाइम ग्राफ होता है। साउंड में वोल्टेज नहीं होती, साउंड में वोल्टेज नहीं होती, लेकिन जब साउंड माइक पे पड़ती है तो माइक क्या करता है, साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है, जिसपे वोल्टेज आ जाती है। तो वाई एक्सिस का कोई काम नहीं है। तो बेसिकली ये ग्राफ है। बेसिकली क्या है, इसकी स्क्रीन पे ग्राफ ग्रिड बनी हुई है, प्रिंटेड ग्रिड है, प्रिंटेड ग्रिड, ग्रिड में डब्बे, ग्रिड डब्बे बने हुए हैं, प्रिंटेड है उसके ऊपर। आपके डिस्प्ले पर there is a grid, और एक डब्बा कितना होता है, वन सेंटीमीटर, वन सेंटीमीटर भी बोलते हैं और वन डिवीजन भी कहते हैं इसको, वन डिवीजन, ये भी वही वही बात है, वन सेंटीमीटर वन डिवीजन। अच्छा बेटा अब जरा गौर से सुनिए, सीआरओ की screen is graph, voltage against time. Voltage अभी नहीं चाहिए, टाइम की बात करते हैं। टाइम, जब आपने ग्राफ बनाना होता है तो सबसे पहला काम क्या करते हैं, सोचें मैंने ग्राफ बनाना है, सबसे पहला काम क्या करेंगे? सबसे पहला काम एक्सिस लेबल करेंगे। ये वाई एक्सिस है, इस पे वोल्टेज ले ली, ये एक्स एक्सिस है, इस पे टाइम ले लिया। पहला काम एक्सिस ड्रॉ करेंगे ना, कर लिए ना ड्रॉ। उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद यहां पे वैल्यूज लिखेंगे ना, जीरो टू फोर या वन टू या टेन ट्वेंटी थर्टी, इसको बोलते हैं स्केल। नेक्स्ट काम क्या होता है, आप स्केल लेते हैं, स्केल आप स्केल लेते हैं जी, स्केल लेते हैं। स्केल कैसे लेते हैं कि जी क्या आप कहते हैं जी एक सेंटीमीटर या एक डब्बा या एक बॉक्स या एक डिवीजन भी किसके इक्वल है जी, टू सेकेंड्स के इक्वल है। अगर आप एक्स एक्सिस के अलोंग आप कहते हैं वन स्क्वायर या वन डिवीजन टू सेकेंड्स के इक्वल है, तो यहां पे क्या लिख लोगे, यहां पे लिख लोगे जीरो, यहां पे टू, यहां पे फोर, यहां पे सिक्स, यहां पे एट, ऐसे होगा ना, ऐसे होगा ना। हम स्केल लेते हैं। सबसे पहले हम ग्राफ बनाना हो तो सबसे पहले एक्सिस को लेबल करते हैं, उसके बाद स्केल लेते हैं। अच्छा बेटा सीआरओ, अब जरा गौर से सुनिए, सीआरओ का जो स्केल होता है ना, टाइम एक्सिस का स्केल, टाइम एक्सिस का स्केल हम खुद नहीं ले रहे होते, मशीन लेके दे रही होती है, उसका एक बटन होता है। इस
सर ये
हाँ जी बिल्कुल बनाना है, आपने एक ग्रिड बनानी है, ठीक है, डब्बे बनाने हैं। बेटा सीआरओ का जो एक्स एक्सिस का स्केल होता है ना, इसको बोलते हैं टाइम बेस्ड सेटिंग। क्या बोलते हैं इसको? इसको बोलते हैं time based settings. Time base settings ये बनाना है आपने, टाइम बेस्ड सेटिंग्स। ये क्या होता है? टाइम बेस्ड सेटिंग का क्या मतलब है? टाइम बेस्ड सेटिंग का मतलब होता है, हाँ जी, टाइम बेस्ड सेटिंग का मतलब होता है scale of, scale of time axis. इसकी नॉब गिवन होती है। फॉर एग्जांपल आपने नॉब को कहां पे कर दिया है? आपने टाइम बेस कर दिया है। Time base is 10 millisecond per centimetre, ऐसे भी लिखा हो सकता है, ऐसे लिखा हो सकता है। 10 मीटर सेकेंड नहीं है, मिली सेकेंड है, ये टाइम है, मिली सेकेंड। सेंटीमीटर माइनस वन भी लिखा हो सकता है या ऐसे भी हो सकता है 10 मिली सेकेंड पर डिवीजन। इन तीनों का एक ही मतलब है। टाइम बेस्ड सेटिंग्स की नॉब होती है। टाइम बेस्ड सेटिंग की क्या होती है? नॉब होती है। आपने नॉब को कहां पे किया हुआ है? यहां पे किया हुआ है, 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 एक ही बात है। 10 पे किया हुआ है, 10 मिली सेकेंड पे किया हुआ है। तो क्या मतलब है इसका? मतलब ये हुआ कि एक डब्बा जो है ना, आपके, आपका ये जो एक डब्बा है, ये, ये एक डब्बा, ये जीरो है ना, ये जीरो टाइम है, ये 10 मिली सेकेंड है, ये 20 मिली सेकेंड है, 30 मिली सेकेंड है, 40 मिली सेकेंड है, 50 मिली सेकेंड है, 60, 70 एंड सो ऑन। मिली सेकेंड में टाइम है कि एक डब्बा, इसका मतलब क्या हुआ कि one division, one division is equal to 10 milliseconds. एक डब्बा 10 मिली सेकेंड्स के इक्वल है टाइम एक्सिस के अलोंग। अगर आपकी time based setting 10 millisecond per division, क्या मतलब है? एक डिवीजन 10 मिली सेकेंड टाइम के इक्वल है। आपने नॉब घुमा दी, इसको चेंज कर दिया, आप इसको ले आए 20 मिली सेकेंड पर डिवीजन। नॉब होती है इसकी, इसकी क्या होती है? टाइम बेस्ड सेटिंग की क्या होती है? एक नॉब होती है। बहुत सारी नॉब्स थी ना सीआरओ की स्क्रीन पे, बहुत सारी नॉब्स थी, ये देखो ये नॉब्स हैं। ये टाइम बेस है, टाइम पर डिवीजन नजर नहीं आ रहा, ये टाइम बेस्ड सेटिंग्स है। इधर भी नॉब होगी, ये, ये टाइम बेस्ड सेटिंग्स है, ये वाली नजर नहीं आ रहा, ये टाइम पर डिवीजन, टाइम बेस्ड सेटिंग की नॉब होती है, ये वाई एक्सिस की नॉब होती है। अच्छा बेटा, तो 1 डिवीजन 10 मिली सेकेंड्स के इक्वल है। अब अगर आपको सीआरओ पे दो वेव्स मिल जाएं, ये देखो
सारा लिखना है।
मैं आपको बता दूंगा क्या लिखना है, डायग्राम बना लो। फॉर एग्जाम्पल ये वेव मिल रही है, एक ये पल्स आ रही है, ये पल्स आ रही है, इस तरह पल्सेज आ रही हैं। सीआरओ की स्क्रीन पे ऐसे पल्सेज आ रही हैं। एग्जामिनर पूछता है what is the interval between pulses, एक पल्स के बाद दूसरी पल्स कितने टाइम बाद आएगी? तो आप देखेंगे कितने टाइम बाद आएगी, कितने डब्बों का गैप है, ए और बी में कितने डब्बों का गैप है, दो डब्बों का गैप है ना, दो बॉक्सेस का गैप है ना, कितने गैप है, दो डिवीजन्स का गैप है, दो बॉक्सेस का गैप है, एक डिवीजन किसके इक्वल है, टेन के इक्वल है, तो इन दोनों में कितना टाइम इंटरवल है, ट्वेंटी मिली सेकेंड्स। ए पल्स के बाद बी कितने टाइम बाद आ रही है, ट्वेंटी मिली सेकेंड्स। सुन रहे हैं मेरी बात? हो सकता है ये, ये इंसिडेंट साउंड हो, ये एको, ये इंसिडेंट साउंड हो, ये उसकी एको, तो एक ही स्क्रीन पे आपके पास टाइम आ जाएगा। ओके, हमने क्या लिखना है मैं आपको बताता हूं, बस ये डायग्राम बना लें, यहां पे लिख लें वाई एक्सिस या वोल्टेज एक्सिस, यहां पे लिख लें टाइम एक्सिस, फिर लिखें the scale of time axis is called time based settings, the scale of time axis is called time based settings, the scale of time axis is called time based settings, there is a knob for time based settings. पहले समझ लें, डायग्राम बना लें, ये दो लाइनें लिख लें, फिर मैं आपको बताता हूं और क्या लिखना है।
सर बच्चे कह रहे हैं don't understand, please explain again, explain करते हैं दोबारा।
क्या मैं करता हूं, आप ड्रॉ कर लें, मैं करता हूं।
जी जनाब, ओके, अब ज़रा सुन लें दोबारा। इसको मैं सबको मिटाता हूँ, दोबारा लिख दूंगा, परेशान ना हो, दोबारा लिखूंगा। ये मिटा दिया मैंने सब। सीआरओ की स्क्रीन, सीआरओ की screen is graph of what? It, it is a graph of voltage against time. सबसे पहला काम क्या किया मैंने, ग्राफ बनाने के लिए एक्सेस बना लिए। फर्स्ट स्टेप एक्सेस वो गिवन है। नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, स्केल। तो एक्स एक्सिस के स्केल को बोलते हैं the scale of time axis. X axis या टाइम एक्सिस एक ही बात है, is known as time base settings. तो अगर आपसे पूछे what is time base settings, आप बोलेंगे scale of time axis. What is time base setting? The scale of time axis. What is time base setting? The scale of time axis. अब ये कैसे गिवन होता है? फॉर एग्जांपल, अब इसकी एग्जांपल दे रहा हूं। टाइम बेस सेटिंग आपको गिवन है, टाइम बेस आपको गिवन है क्वेश्चन में, time base is 10 millisecond per centimetre. इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि वन बॉक्स वन सेंटीमीटर और वन बॉक्स कितने टाइम के इक्वल है? 10 मिली सेकेंड्स के इक्वल है। इसका यह मतलब है कि मतलब अगर ये जीरो टाइम है, नजर नहीं आएगा इसको, हाँ जी, मतलब ये अगर ये जीरो टाइम है, ये कितना टाइम है? 10 मिली सेकेंड, ये 20 मिली सेकेंड, ये 30 मिली सेकेंड, ये 40 मिली सेकेंड, ये 50 मिली सेकेंड एंड सो ऑन। अब अगर यहाँ पे एक वेव बनी हुई है, आप जरा गौर से सुन लो, यहाँ पे एक वेव बनी हुई है, आपके सीआरओ पे एक वेव बनी हुई है, इस तरह की एक वेव बनी हुई है। एग्जामिनर कहता है बताएं इस वेव का टाइम पीरियड कितना है। तो आप देखोगे ये वेव का क्रस्ट और ट्रफ कितने टाइम में कंप्लीट हो रहा है, इतने दो डब्बों में कंप्लीट हो रहा है ना। एक डब्बा किसके इक्वल है? 10 के इक्वल है ना, तो दो डब्बे किसके इक्वल होगा? 20। तो इस वेव का टाइम पीरियड आ गया, इस वेव का टाइम पीरियड आ गया, time period, time required to complete one wave कितना आ गया? दो बॉक्सेस फिट हो रही है, एक बॉक्स 10 के इक्वल है तो दो 20 के इक्वल हो गया। तो मैंने लिख दिया, वैसे लिखा नहीं होता, तो ये, ये लिखा नहीं होगा नीचे, तो आप वैसे ही बता देंगे कि ये 20 मिली सेकेंड्स है। ये कितने एक टू बॉक्सेस में फिट हो रही है और 2 multiply by time base setting 20 milliseconds. इस वेव का टाइम पीरियड कितना आ गया? 20 मिली सेकेंड्स।
अगर टाइम बेस्ड सेटिंग ये है और ग्राफ ये बन रहा है तो हम ग्राफ को चेक कर लेंगे कितने टाइम में वेव कंप्लीट हो रही है। एक क्रस्ट और एक ट्रफ कितने डब्बों में फिट आ रहा है, दो डब्बों में फिट आ रहा है। एक डब्बा किसके इक्वल है, एक डब्बा टेन के इक्वल है। बेटा ये तो मैंने लिखा हुआ है यहाँ पे, आप कहेंगे सर क्यों बता रही है, तो ट्वेंटी लिखा हुआ है। लिखा हुआ नहीं होता, हम डब्बे काउंट करते हैं कितने डब्बों में फिट हो रही है, एक डब्बा कितने टाइम के इक्वल है। अभी मैं एग्जाम्पल देता हूं, ये लिखा हुआ नहीं होता, ये देखो, ओहो वेव भी मिट के चलें दोबारा बना लेते हैं। अच्छा भाई, अब आपकी टाइम बेस्ड सेटिंग्स है,
सर येलो नज़र नहीं आ रहा।
येलो नजर नहीं आ रहा, अच्छा ओके।
ब्लैक।
अच्छा बेटा, अगर आपकी टाइम बेस्ड सेटिंग कुछ और है, ये नहीं है। फॉर एग्जांपल हमारी टाइम बेस्ड सेटिंग, इसको मिटाता हूं, हमारी टाइम बेस्ड सेटिंग है, जरा गौर से देखो, the time based settings is for example it is twenty millisecond per division. एक ही बात है, ऐसे लिखा हुआ है। क्या मतलब है, एक सेंटीमीटर किसके इक्वल है, ट्वेंटी मिली सेकेंड्स के। एक डब्बा किसके इक्वल है, ट्वेंटी मिली सेकेंड्स के। अब मेरी वेव ये बन रही है, मेरी ये वेव बन रही है ये। अब एग्जामिनर कहता है what is the time period of this wave, what is the time period of this wave. जी जनाब, इसका मुझे टाइम पीरियड निकालना है, तो मैं क्या करूंगा, सबसे पहले मैं देखूंगा ये वेव का क्रस्ट और ट्रफ कितने डब्बों में फिट आ रहा है, कितने डब्बों में फिट आ रहा है। आप चेक करो, हम इसको काउंट करते हैं, ये वेव कितने डब्बों में फिट आ रही है बेटा, ये, ये देखो क्रस्ट कितने डब्बों में फिट, क्रस्ट है ना, और ये ट्रफ है ना, कितने डब्बों में फिट आ रहा है, एक दो तीन चार पांच छह बॉक्सेस में फिट आ रहा है। ये वेव कितने बॉक्सेस में फिट आ रही है, सिक्स बॉक्सेस में। तो मैं क्या करूंगा, सिक्स बॉक्सेस में फिट आ रही है ना वेव, तो मैं सिक्स को मल्टीप्लाई कर दूंगा, सिक्स बॉक्सेस है और एक बॉक्स किसके इक्वल है, एक बॉक्स किसके इक्वल है, वन सेंटीमीटर किसके इक्वल है, ट्वेंटी से, तो उसको मल्टीप्लाई कर दूंगा ट्वेंटी मिली सेकेंड, तो मेरा आंसर आ जाएगा one twenty milli second. Time period आ गया। ये वेव है छह बॉक्सेस में खत्म हो रही है, एक बॉक्स ट्वेंटी के इक्वल है, तो छह किसके इक्वल होगा, वन ट्वेंटी मिली सेकेंड्स। तो बेसिकली ये ग्राफ है, हमने पढ़े थे ना वेव्स के दो किस्म के ग्राफ होते हैं, displacement distance along the wave and displacement time graph. यहाँ पे बस वाई एक्सिस पे डिस्प्लेसमेंट नहीं है, वोल्टेज है, और वोल्टेज डिस्प्लेसमेंट के प्रोपोर्शनल है। आप इसको डिस्प्लेसमेंट सपोज कर सकते हैं। हमें इस पे इंटरेस्ट है, हमें एक्स एक्सिस में इंटरेस्ट है, कितने डब्बों में फिट आ रही है वेव, एक क्रस्ट और एक ट्रफ कितने डब्बों में फिट आ रहा है, ये है ना time period. This is what, this is time period, time period है, time required to complete one wave. छह डब्बों में फिट आ रही है, एक डब्बा ट्वेंटी के इक्वल है, तो फिर छह डब्बे किसके इक्वल होगा, one twenty milli seconds. Get it? दोबारा बताता हूं, सीआरओ की screen is what? Voltage time graph. Y axis की जरूरत नहीं है हमें, किसकी जरूरत है? टाइम निकालने के लिए एक्स एक्सिस की जरूरत है। टाइम एक्सिस एक्स एक्सिस होता है। अच्छा, अब ये ग्राफ मैं थोड़ी बना रहा हूं, मशीन बना रही है, मशीन में नॉब है, आप नॉब घुमाएंगे स्केल चेंज कर देंगे। आप स्केल मैनुअली ग्राफ बनाना हो तो आपको स्केल लेना पड़ता है। आप कहते हैं एक डब्बा एक्स एक्सिस के अलाउंग इतने यूनिट्स के इक्वल है, एक डब्बा वाई एक्सिस के अलाउंग इतने यूनिट्स के इक्वल है। आपने ग्राफ बनाए होंगे, पता है आपको जो मैं बोल रहा हूँ। अच्छा बेटा, now listen to me please. अब सबसे पहले ग्राफ के एक्सिस सेलेक्ट करते हैं, फिर आप स्केल लेते हैं। एक्स एक्सिस के स्केल को बोलते हैं टाइम बेस्ड सेटिंग्स और वाई एक्सिस के स्केल को बोलते हैं वाई गेन। Not अभी नहीं बता रहा मैं, हम इलेक्ट्रॉनिक्स से पढ़ेंगे। वाई एक्सिस के स्केल को बोलते हैं वोल्टेज गेन और वाई गेन नाम है स्केल ऑफ वाई एक्सिस। अगर वाई गेन 10 वोल्ट पर डिवीजन है तो क्या मतलब हुआ, वाई एक्सिस के अलोंग एक डब्बा 10 वोल्ट के इक्वल है। अभी नहीं चाहिए, अभी हम एक्स एक्सिस की बात करेंगे। एक्स एक्सिस के स्केल को क्या बोलते हैं? Time based settings. Time based settings. अगर मेरी टाइम बेस्ड सेटिंग्स क्या है, for example the time based settings is, मैं मिटा रहा हूं इसको, अब चेंज कर रहा हूं, हाँ जी वेव भी मिटा देते हैं, ओके। ये वेव बनी हुई है जनाब, ये वेव बनी हुई है, ये वेव है। एग्जामिनर कहता है इस वेव की टाइम पीरियड बताएं, इसकी फ्रीक्वेंसी बताएं। ये वेव है तो सबसे पहले आप देखेंगे what is time based settings. Time based settings आपको गिवन है 50 50 यूं करके लिखा हुआ है। ये क्या है? 50 micro seconds, 50 micro second पर सेंटीमीटर। क्या मतलब है कि एक डब्बा, एक डब्बा एक सेंटीमीटर किसके इक्वल है? 50 माइक्रो सेकेंड्स के इक्वल है। एक डब्बा 50 माइक्रो सेकेंड्स के इक्वल है। आप चाहो तो यहां पे लिख सकते हो 0, 50, 100, 150, 200, ऐसे भी लिख सकते हो। नहीं लिखने की जरूरत नहीं है। अब आपने मुझे इस वेव का टाइम पीरियड बताना है। ये पुरानी वेव का लिखा हुआ है, इसको इरेज कर दूं, इसको मैं इरेज कर रहा हूं। हाँ जी, अब मुझे वेव का टाइम पीरियड बताना है। तो आप देखेंगे कितने डब्बों में क्रस्ट और ट्रफ कितने डब्बों में आ रहा है, 4 डब्बों में। तो 4 इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। टाइम बेस्ड सेटिंग्स कितनी है? 50, 50 माइक्रो सेकेंड, 50 माइक्रो सेकेंड्स, तो आ जाएगा 200 माइक्रो सेकेंड। जबरदस्त बेटा, सही बता रहे हो तुम लोग। म्यू सेकेंड, माइक्रो सेकेंड्स, ठीक है जी। अब इसकी फ्रीक्वेंसी, तो पहले सेकंड्स को सेकंड में चेंज करो। माइक्रो में मिलियन सेकंड्स होती हैं तो उसको 1 मिलियन पे डिवाइड कर देंगे, या ऐसे भी लिख सकते हो 200 इंटू 10 पावर, माइक्रो की वैल्यू होती है माइनस सिक्स सेकेंड्स, ये सेकंड्स आ गया। मैंने माइक्रो की जगह उसकी वैल्यू डाल दी या इसको 1 मिलियन पे डिवाइड कर दिया, ये माइक्रो बन जाएगा। अब टाइम पीरियड क्या होता है? फ्रीक्वेंसी होती है 1 ओवर टाइम पीरियड, तो 1 ओवर 200 इंटू 10 पावर माइनस सिक्स, ये माइनस सिक्स ऊपर जाके मिलियन बन जाएगा, ये ऊपर चला जाएगा।
ओवर टू हंड्रेड, ये दो जीरो इससे कट गए, टू फाइव ज़ार टेन, फाइव थाउजेंड हर्ट्ज। आपकी फ्रीक्वेंसी कितनी आ जाएगी? फाइव थाउजेंड हर्ट्ज। मैंने फ्रीक्वेंसी निकाल ली, ये वेव गिवन थी, मैंने इसकी फ्रीक्वेंसी निकाल ली। तो बेटा सीआरओ पे हम क्या कर सकते हैं, माइक लगाते हैं, माइक लगाते हैं सीआरओ के साथ, उसको ऑन करते हैं, उसकी सेटिंग्स को छेड़ते हैं, तो एक ट्रेस आ जाता है। ये जो ट्रेस आता है ये क्या है, वोल्टेज टाइम ग्राफ है। इस ट्रेस को बनाने का फायदा क्या हुआ, हम इससे वेव को कंपेयर कर सकते हैं। एक वेव ये है, एक वेव ये है, तो मुझे पता है ए लाउडर है, बी क्वाइटर है, ए का एम्पलीट्यूड ज्यादा है, बी का एम्पलीट्यूड कम है। अच्छा, फ्रीक्वेंसी दोनों की सेम है, क्योंकि जितने डब्बों में ब्लू वाली वेव खत्म हो रही है उतने डब्बों में ब्राउन वाली वेव खत्म हो रही है। दोनों के टाइम पीरियड सेम है, दोनों की फ्रीक्वेंसी सेम है। गेट it? अब एक और क्वेश्चन करके देखते हैं। ये देखो नेक्स्ट, अब आपको ट्रेसेस गिवन है। A mic is connected to CRO, connected to लिखना भूल गया मैं। The time base settings is 10 millisecond per division. We obtain the following traces. Find the time period and frequency of each signal. A signal का भी बताएं और B signal का भी बताएं। दोनों सिग्नल का टाइम पीरियड बताना है, दोनों सिग्नल की फ्रीक्वेंसी बतानी है। ये अबीर फिर बातें कर रहा है दूसरे के साथ,
अपना ही नहीं है।
इब्राहिम भी लगा हुआ है। अच्छा बेटा, now listen to me please.
Time period twenty.
जी जनाब, ए और बी दोनों का टाइम पीरियड निकालना है। सबसे पहले ए की बात करते हैं। What is time base settings? Time base क्या है? टाइम बेस कितना दिया हुआ है आपको? 10 millisecond per division. 10 millisecond per division. पर को ऐसे भी लिख सकते हैं और माइनस करके भी। क्या मतलब है? एक डिवीजन, एक सेंटीमीटर, एक डब्बा कितने इक्वल है? 10 मिली सेकेंड के इक्वल है। तो आपकी वेव यहां से स्टार्ट हो रही है और यहां पे एंड हो रही है, यहां से स्टार्ट हो रही है, यहां पे एंड हो रही है। कि, कितने डब्बों में फिट आ रही है? दो डब्बों में, दो डिवीजन्स में, दो डिवीजन में फिट आ रही है। एक डब्बा 10 के इक्वल है तो दो किसके इक्वल होगा? 20 मिली सेकेंड्स। तो उसका टाइम पीरियड कितना आ जाएगा? इसका टाइम पीरियड आ जाएगा 2 boxes multiply by 10 is 20 milliseconds. अब इसको सेकेंड में चेंज कर दो, मिली को, मिली की वैल्यू कितनी होती है, मिली की वैल्यू डाल दो माइनस थ्री सेकेंड्स, या आप इसको लिख सकते हो ट्वेंटी ओवर थाउजेंड सेकेंड्स। यह आ गया टाइम पीरियड। अब फ्रीक्वेंसी कैसे आएगी, इसको उल्टा कर दें, इसका रेसिप्रोकल ले लें, इसको उल्टा कर दें। ये ट्वेंटी ओवर थाउजेंड है ना, तो फ्रीक्वेंसी क्या होगी? Thousand over twenty.
कितना आ जाएगा? 50 हर्ट्ज। नेक्स्ट वेव का निकालें, अजान हो रही है तब तक। टाइम पीरियड भी निकालें, फ्रीक्वेंसी भी निकालें प्लीज। जज़ाकल्लाह। जी बेटा, आप देख सकते हो कि आपकी जो वेव है यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक कितने टाइम में हो रही है? एक डब्बे में फिट आ रही है। एक क्रस्ट और एक ट्रफ एक डब्बे में, एक डिवीजन में, एक डिवीजन 10 मिली सेकेंड के इक्वल है, तो उसका टाइम पीरियड कितना हो गया? What is time period? 10 milli second. इसका टाइम पीरियड कितना हो गया है? 10 मिली सेकेंड। देखो ना, एक डब्बे में फिट आ रही है ना, एक डब्बा किसके इक्वल है? 10 के इक्वल है, तो उसका टाइम पीरियड कितना हो गया? 10 milli seconds. The time period is 10 milli seconds. Time period आ गया, अब फ्रीक्वेंसी निकाल लेते हैं। टाइम पीरियड 10 मिली सेकेंड्स है, कहाँ लिखूं, जगह कम है, इसको मिटा रहा हूं, इधर मिटा रहा हूं बेटा, यहां लिख रहा हूं मैं, यहां टाइम पीरियड आ गया है। Time period is 10 milli seconds. Second में चाहिए, मिली को खत्म करें, मिली की वैल्यू कितनी होती है? 10 पावर माइनस थ्री या 1000 पे डिवाइड कर दे, एक ही बात है, ये सेकंड्स बन गया है। आप इसे लिख सकते हो 10 ओवर 1000, आप इसे लिख सकते हो 0.01, सही है, ये सेकंड्स आ गया। अब फ्रीक्वेंसी क्या होती है? 1 over time period, 1 over 0.01 is 100 hertz. जबरदस्त बेटा, हंड्रेड हर्ट्ज इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी आई थी? फिफ्टी हर्ट्ज इसका टाइम पीरियड कितना आया था? ट्वेंटी मिली सेकेंड्स इस वेव का टाइम पीरियड कितना आया? Ten milli seconds then milli seconds और फ्रीक्वेंसी कितनी आई? Hundred hertz get it आपकी वेव एक डब्बे में कंप्लीट हो रही है। एक डब्बा टेन के इक्वल है तो उसका टाइम पीरियड टेन मिली सेकेंड ये वाली जो वेव थी, एक क्रस्ट और एक ट्रफ ये दो डब्बों में कंप्लीट हो रही है। इसका टाइम पीरियड आ गया था ट्वेंटी मिली सेकेंड्स दो डब्बों में कंप्लीट हो रही है। अब जल्दी से देख ले बेटा, अब मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूं। नौ, अगर आपको यही दोनों वेव्स एक ही ट्रेस पे गिवन होती है, देखो ये जो वेव है ये दो डब्बों में कंप्लीट हो रही है ना, इसका टाइम पीरियड कितना है, इसका टाइम पीरियड कितना है ट्वेंटी मिली सेकेंड और फ्रीक्वेंसी कितनी है फिफ्टी हर्ट्ज। सुनो मीन्स इस वेव का टाइम पीरियड कितना है टेन मिली सेकेंड, टाइम पीरियड आधा है तो फ्रीक्वेंसी डबल है। इनवर्स रिलेशन होता है ना इन दोनों में, टाइम पीरियड और फ्रीक्वेंसी में। टाइम पीरियड किसके इक्वल होता है वन ओवर एफ। इन दोनों में इनवर्स रिलेशन होता है, इन दोनों में इनवर्स रिलेशन होता है। इसका टाइम पीरियड ट्वेंटी है, इसका टेन है। टेन पूरा नहीं लिखा गया, जीरो मिस हो गया। ट्वेंटी मिली सेकेंड, टेन मिली सेकेंड, इसकी फिफ्टी हर्ट्ज, उसकी हंड्रेड हर्ट्ज। सुनो मेरी बात, अब आप देखो अगर टाइम पीरियड, ये भी ये जीरो है, ये टेन है, ये ट्वेंटी है, ये थर्टी है, ये फोर्टी है, ये फिफ्टी है, यहां पे भी ऐसा ही है, ये जीरो है, ये टेन है, ये ट्वेंटी है, ये थर्टी है, ये फोर्टी है, ये फिफ्टी है। How did I come to know? Given है टेन मिली सेकेंड पर डिवीजन, टेन मिली सेकेंड पर डिवीजन, एक डब्बा टेन के इक्वल है। अच्छा बेटा, अब तो आप देख सकते हैं ये वेव खुली हुई है ना, एक्सपेंडेड है ना, तो इसका टाइम पीरियड क्या है ज्यादा। ये वेव कंप्रेस्ड है ना, तो उसका टाइम पीरियड कम, जिसका टाइम पीरियड कम होता है उसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा होती है। अब इसको ज़हन में रखिएगा, अगर आपको यहीं पे दो वेव्स गिवन हो, एक वेव ये गिवन है, एक वेव ये गिवन है, एक ब्लैक वाली वेव गिवन है और एक व्हाइट वाली वेव गिवन है। एग्जामिनर पूछता है ब्लैक वाली वेव और व्हाइट वाली वेव को कंपेयर करो, तो आप बोलोगे ब्लैक वाली का एम्पलीट्यूड ज्यादा है, वो लाउडर है, व्हाइट वाली का एम्पलीट्यूड कम है, वो लेस लाउडर है, है ना। दूसरी बात क्या कंपेयर करोगे, ब्लैक वाली वेव ज्यादा टाइम में कंप्लीट हो रही है, इसका टाइम पीरियड ज्यादा है तो फ्रीक्वेंसी कम होगी। व्हाइट वाली वेव कम टाइम में कंप्लीट हो रही है, कम टाइम में कंप्लीट हो रही है, इसका टाइम पीरियड कम है तो फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगी। तो व्हाइट वाली वेव का टाइम पीरियड क्या है, कम, तो फ्रीक्वेंसी क्या है, ज्यादा। जो कंप्रेस्ड वेव होगी उसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगी, जो स्ट्रेच वेव होगी उसकी फ्रीक्वेंसी कम होगी। सिंपल, जो कंप्रेस्ड वेव है वो कम टाइम में कंप्लीट हो रही है ना। मैं ड्रॉ करके बताता हूं आपको।
Sir, does all sound enter CRO?
हर वे, हर, अ, दस, अल्सो, क्या लिखा दोबारा बोलो।
Does all sound enter CRO?
हाँ बिल्कुल, जो भी माइक के अंदर बोलेंगे वो, अ, सी आर ओ पे ट्रेस बनाएगी, ठीक है। ओके, एक वेव ये बन रही है बेटा, एग्जामिनर क्या पूछेगा आपसे, एक वेव ये है और दूसरी वेव ये है, बना रहा हूं एक और।
Compare these two waves. ये ए वेव है और ये बी वेव है, रेड वाली बी है, ऑरेंज वाली ए है। तो आप क्या कहोगे, जिसका एम्पलीट्यूड ज्यादा है वो लाउडर है। A is louder, B is less louder. A is louder, B is less louder. कौन ज्यादा टाइम में कंप्लीट हो रही है, कितने डब्बों में? ए ज्यादा टाइम में कंप्लीट हो रही है ना, ए चार डब्बों में कंप्लीट हो रही है ना। ए, ए का टाइम पीरियड क्या है, ज्यादा, ए, ए वेव टाइम पीरियड ज्यादा है तो फ्रीक्वेंसी क्या होगी, कम। बी की बात कर रहा हूं, बी का, बी कम टाइम में कंप्लीट हो रही है, कम डब्बों में फिट आ रही है, बी कम डब्बों में फिट आ रही है। ए चार डब्बों में, इसका क्रस्ट और ट्रफ चार डब्बों में आ रहा है, ये दो डब्बों में आ रहा है, कम बॉक्सेस में कंप्लीट हो रही है, कम टाइम में कंप्लीट हो रही है, तो फ्रीक्वेंसी हाई है। तो इस तरीके से बगैर कुछ किए आप देखेंगे जो कंप्रेस्ड वेव है उसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगी, जो स्ट्रेच वेव है उसकी फ्रीक्वेंसी कम होगी। कल हम यहीं से स्टार्ट करेंगे। आ, जल्दी से बेटा वो जूम खोल लें, पाँच मिनट में इसको दोबारा बता दूँ यहीं पे।